आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे जो कि बेस्ड है स्टीफन्स लॉ पे। क्वेश्चन में क्या बोला है, a solid sphere, a cube and a plate all are made up of same material and all have same mass. ध्यान देना यहाँ सबका जो मास है वो क्या है, सेम है। These are heated at temperature 100 degree Celsius then and then allowed to cool at the temperature of room. मतलब रूम टेम्परेचर पे हमने क्या कर दिया, इनको अलाउ कर दिया कूल होने के लिए। Which of will cool down first, ठीक है, कौन सी जो बॉडी है इन तीनों में से सबसे पहले कूल होगी, ठीक है। इसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं स्टीफन्स लॉ। ये क्या कहता है, देखो जो D Q by D T होता है, ठीक है, या ऐसे बोले रेडिएटेड पावर, यहाँ माइनस आएगा क्योंकि हीट कम हो रही होगी बॉडी की, ठीक है। इसे पी आर से भी डिनोट करते हैं, ठीक है, पावर रेडिएटेड या फिर heat rate of heat loss. Minus समझ गए ना क्यों होता है, क्योंकि कोई भी अगर क्वांटिटी डिक्रीज करती है तो उसके आगे माइनस लगा देते हैं। तो ये किसके इक्वल होता है, सिग्मा ए ई टी की पावर 4, ठीक है। यहाँ टी क्या है, टेम्परेचर ऑफ बॉडी, इसकी पावर 4, ये पावर रेडिएटेड होता है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा, जितना जल्दी पावर रेडिएट करेगी बॉडी उतनी जल्दी कूल हो जाएगी ऑब्वियसली, है ना। तो यहाँ से हम ऐसे भी लिख सकते, देखो अब हमें क्वेश्चन में क्या बोला है, सेम मास है, ठीक है, लेकिन इस फॉर्मूले में तो मास नहीं है, तो हम क्या करेंगे, मास इंट्रोड्यूस करने के लिए क्यू हमें पता है एम एस टी होता है या एम एस डेल्टा टी होता है, मतलब क्यू क्या है यहाँ हीट, एम क्या है मास ऑफ बॉडी, एस है specific heat capacity of that body, T है टेम्परेचर। तो क्यू को अगर हम यहाँ रिप्लेस कर दें तो ये क्या आ जाएगा, D M S T upon D T, और यहाँ माइनस आएगा क्योंकि हीट लॉस हो रही है, is equal to sigma A E temperature of body की पावर 4, ठीक है। तो देखो मास ऑफ बॉडी तो टाइम के साथ कांस्टेंट रहेगा, मास तो चेंज नहीं होगा, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी भी चेंज नहीं होगा, क्योंकि हीट लॉस कर रही है बॉडी तो टेम्परेचर कम होगा। तो एम और एस को हम बाहर ले सकते हैं और इसे कुछ ऐसे लिख सकते हैं, minus D by D T, M S जो हमने बाहर लिया था वो इसके नीचे ले आते हैं, तो ये आ जाएगा सिग्मा ई टी की पावर फोर, यहाँ टेम्परेचर ऑफ बॉडी है अपॉन एम एस, ठीक है। अब देखो क्योंकि मतलब ये सारी बॉडी आइडेंटिकल है, सेम मटेरियल से बनी है, है ना, तो इनका जो होगा ई सेम होगा, ऑल हैव सेम मास, तो मास सेम होगा, मटेरियल से सेम बनी है तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी भी सेम होगी, ठीक है। और क्या है, सिग्मा, तो स्टीफन सिग्मा क्या होता है, स्टीफन कांस्टेंट, तो इसकी वैल्यू तो फिक्स है। सिग्मा की वैल्यू कितनी होती है, 5.67 इंटू टेन की power minus eight watt पर मीटर स्क्वायर केल्विन की पावर फोर, तो ये सिग्मा की वैल्यू होती है। तो जो जो मैं रेड करते जा रहा हूँ वो चीज़ें कांस्टेंट है, ध्यान रखना। और चारों बॉडी का जो टेम्परेचर है वो क्या है, वो भी कांस्टेंट है। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि जो रेट ऑफ कूलिंग होगा D T by D T, ये क्या है, टेम्परेचर और ये टाइम है, ध्यान रखना, is directly proportional to area, ठीक है। अब सोच के बताओ कि अगर हमने मतलब मान लो तुम्हें सेम मास का कुछ दे दिया, ठीक है, और उसकी उसी मास का हमने क्या करा, एक स्फीयर बनाया, एक cube बनाया और एक प्लेट बनाई। ये प्लेट कैसी भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि ये सर्कुलर प्लेट हो, रेक्टेंगुलर या स्क्वायर प्लेट भी हो सकती है। तो सोच के बताओ कि सबसे ज़्यादा एरिया इन तीनों में से किसका हो जाएगा। तो जो एरिया ऑफ प्लेट होगा वो क्या होगा, सबसे ज़्यादा, उसके बाद एरिया ऑफ cube होगा, और सबसे कम एरिया जो होगा किसका होगा, स्फीयर का होगा। देखो ये बात तो ऐसे भी समझ सकते हो कि जो प्लेट का एरिया है वो सबसे ज़्यादा होगा, क्यों होगा, देखो यहाँ पे जो ये cube है इसके पास दो सरफेस हैं, एक बाहर वाला एक अंदर वाला, है ना। लेकिन अगर हम इसी cube को खोल के एक प्लेट बना दे तो ऑब्वियसली उसका सरफेस एरिया बढ़ जाएगा, क्योंकि एक तो देखो अगर मान लो इसी cube को मैंने खोल के एक रेक्टेंगल बनाया तो अभी हम सरफेस सिर्फ बाहर वाला कंसिडर करते हैं, क्योंकि ये जो एरिया होता है ये सिर्फ बाहर के सरफेस का होता है, अंदर के सरफेस का नहीं, ठीक है। तो मान लो इसको मैंने ओपन कर लिया, हॉलो बनाया था, अब हम सरफेस एरिया ये वाला भी कंसिडर, मतलब बाहर वाला भी और इसके पीछे वाला यानी अंदर वाला भी सरफेस कंसिडर करेंगे, है ना। तो ऑब्वियस है cube ले लो या फिर स्फीयर ले लो, अगर दोनों को ही ओपन कर दो तो सबसे ज़्यादा मतलब दोनों का एरिया एक तरह से डबल हो जाएगा, समझ गए ना। तो इस व-, ये भी एक तरह से इस तरह से भी समझ सकते हो कि एरिया ऑफ प्लेट हमेशा cube और इससे कौ-, ये क्या है स्फीयर, इससे सेम आएगा। अगर ये हॉलो हो चाहे सॉलिड हो, ठीक है, अगर सॉलिड भी बनाते हो तो भी जो एरिया ऑफ प्लेट आएगा वो क्या आएगा, सबसे ज़्यादा आएगा, ठीक है, क्योंकि हम इसे पतला कर सकते हैं या फिर थिकनेस मतलब मान लो कुछ रखो, ठीक, ठीक है, थिकनेस, फिर भी इसका एरिया ऊपर वाला भी होगा और नीचे वाला भी एरिया होगा। तो क्योंकि एरिया ऑफ प्लेट ज़्यादा है तो हमारा टेम्परेचर किसमें सबसे ज़्यादा, मतलब सबसे जल्दी कौन लूज करेगा, या ऐसे कहें हीट कौन लूज करेगा, या ऐसे कह लें कि कौन जल्दी कूल होगा। तो एरिया क्योंकि प्लेट का ज़्यादा है तो प्लेट सबसे जल्दी कूल होगा, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। Thank you guys for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।